Welcome to our YouTube channel CITS and ITI study point. दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम अपने इस चैनल में टेक्निकल टूल्स एंड इक्विपमेंट संबंधित वीडियो के माध्यम से बताते हैं और आज के इस वीडियो में Maruti Suzuki CT exam के कुछ मनोवैज्ञानिक क्वेश्चन आंसर लेके आए हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अच्छे से समझेंगे आप तो यही सब क्वेश्चन जो है जो आपके एग्जाम में आएंगे। CT exam Maruti Suzuki 2024 में ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है जो कि psychology से रिलेटेड है, मनोवैज्ञानिक से। बहुत सारे लोगों का कमेंट था, तो चलिए चलते हैं स्क्रीन की तरफ और देखते हैं क्वेश्चन को। तो पहला क्वेश्चन है कि मैं अन्य लोगों पर अपने निर्णय के प्रभाव पर विचार करता हूँ। चार ऑप्शन, पांच ऑप्शन इसमें रहेंगे, सहमत, असहमत, पूर्ण सहमत, पूर्ण असहमत और सामान्य। तो इसका जो सही आंसर होगा आप अपने विचार को देख के इसका आंसर करेंगे। दूसरा क्वेश्चन है, आप देखिए आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है कि जब एक व्यक्ति के मनोदशा में परिवर्तन होता है तो मैं इसे समझ सकता हूँ। जब एक व्यक्ति है उसके मनोदशा यानी मूड में परिवर्तन होता है तो मैं इसे समझ सकता हूँ। तो ये आपकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप क्या होंगे उस टाइम, उस टाइम आप कैसे जवाब देंगे। तो जब एक व्यक्ति है उसकी मनोदशा परिवर्तित होती है तो मैं इसे समझ सकता हूँ, इसमें मैं पूर्ण सहमत हूँ क्योंकि मैं वो दिख जाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है अगला, चौथा क्वेश्चन को अच्छे से देखिए, ये पीडीएफ का क्वेश्चन है और ये बार-बार पूछता रहता है और ये सब क्वेश्चन रिपीट होते हैं। अन्य है कि लोगों को बुरी खबर देते समय मैं उनका सहयोग सहायक बनने में सक्षम हूँ। यानी जो लोग हैं उनको बुरी खबर देते समय मैं उनका सहायक बनने में सक्षम हूँ, ये पूर्ण असहमत है, ठीक है। देखिए आपको ऑप्शन दिख रहे होंगे, सहमत, असहमत, पूर्ण सहमत, पूर्ण असहमत और सामान्य। तो आप इसको ऐसे क्वेश्चन का आंसर किस तरीके से आप करेंगे, आप अपने अच्छे से विचार से इसको सोचेंगे, समझेंगे, तब उसके बाद आंसर करने हैं आपको। आमतौर पर अन्य लोग कैसा महसूस कर रहे हैं मैं ये समझने में सक्षम हूँ, तो इसका पूर्ण सहमत इसका आंसर होगा। आमतौर पर अन्य लोग कैसे महसूस कर रहे हैं मैं ये समझने में सक्षम हूँ, पूर्ण सहमत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेरे दोस्त मुझे खुद के बारे में अतरंज चीज़ों को बता सकते हैं। मेरे दोस्त मुझे खुद के बारे में अतरंज चीज़ों को बता सकते हैं। तो इसमें देखिए ऑप्शन में दिख रहा है सहमत, असहमत, पूर्ण सहमत, पूर्ण असहमत और सामान्य। तो ये जो है असहमत इसका होगा। आप अच्छे से देख लीजिए आप किस तरीके से, ये आपके विचार के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन क्वेश्चन का जवाब कैसे देना है। आपका विचार और हमारा विचार दोनों सेम नहीं हो सकता है, ठीक है। आंसर चेंज भी हो सकते हैं। बार बार मैं कहता हूँ कि साइकोलॉजिकल क्वेश्चन का आंसर चेंज हो सकता है। ये नहीं कि हमने बता दिया कि आपका ए बी सी ऐसे ही करके आंसर रट लेना है, तो ऐसी चीज़ें नहीं होती साइकोलॉजिकल क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अन्य लोगों को तकलीफ में देखकर मुझे परेशानी होती है। ये बिल्कुल सही है, ये सबके लिए होगा। अन्य लोगों को तकलीफ में देखकर मुझे परेशानी होती है, पूर्ण सहमत।
फिर नेक्स्ट है, मुझे आम तौर पर पता होता है कि कब बोलना है और कब चुप रहना है। ऐसा क्वेश्चन है, आठ नंबर क्वेश्चन आप देखिए अच्छे से समझिए कि आठ नंबर क्वेश्चन में कह रहे हैं कि मुझे आम तौर पर पता होता है कि कब बोलना है और कब चुप रहना है। तो इसमें ऑप्शन देखिए, सहमत, असहमत, पूर्ण सहमत, पूर्ण असहमत और सामान्य। तो इसका जो सही आंसर होगा, मुझे आम तौर पर पता होता है कि बोलना है कब और चुप कब रहना है, तो पूर्ण सहमत इसका आंसर होगा। क्योंकि ये चीज़ें तो आपको पता ही होगा कि कब क्या बोलना है, कब कितना बोलना है, कब चुप रहना है। तो इसमें तो आप सब लोग, ज़्यादातर लोग पूर्ण सहमत ही होंगे, सबका आंसर लगभग इसमें सेम होगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे देखिए, आगे जो क्वेश्चन है है कि मुझे परवाह है कि अन्य लोगों के साथ क्या होता है। मुझे परवाह है कि अन्य लोगों के साथ क्या होता है, यानी ये आपके सोच के ऊपर डिपेंड करता है कि कोई दूसरे के साथ क्या हो रहा है, आपको उसकी वैल्यू यानी उसके बारे में सोचने विचारने की, मतलब उसको हमदर्दी दिखाना है तो आप उसके बारे में सोचेंगे, नहीं दिखाना है तो नहीं सोचेंगे। यानी मुझे परवाह है कि अन्य लोगों के साथ क्या होता है, पूर्ण सहमत। अन्य लोग हो सकता है कि हमारे सहयोगी होंगे, साथी होंगे, तो इसमें पूर्ण सहमत हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैं समझ सकता हूँ जब लोगों की योजनाएँ कार्यक्रम बदल जाते हैं। मैं समझ सकता हूँ जब लोगों की योजनाएँ कार्यक्रम बदल जाते हैं। तो यदि आप समझने में सक्षम हैं तो आप बिल्कुल समझ सकते हैं, इसमें भी पूर्ण सहमत आपका आंसर होगा। ऐसे ही क्वेश्चन जो है psychology से related question Maruti Suzuki city exam में आते हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन को अच्छे से आप समझिए, उसके बाद आप आंसर कीजिए। CT Exam में साइकोलॉजिकल क्वेश्चन ही बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और जिनको समझ आती है वो लोग अपना क्वेश्चन का आंसर करते हैं, जिनको नहीं समझ में आती है वो यहाँ पे ही प्रॉब्लम उनको हो जाता है। फिर नेक्स्ट है, क्या आप व्यवस्थित हैं? क्या आप व्यवस्थित हैं? बिल्कुल व्यवस्थित हैं, पूर्ण सहमति इसका आंसर होगा। ऑप्शन देख के आप आंसर कीजिए। फिर नेक्स्ट है, क्या आप अपनी गलतियों को स्वीकार करते हैं? यदि आपसे गलती हो जाती है तो क्या आप उस गलती को स्वीकार नहीं करेंगे? आप सबको स्वीकार करना चाहिए। यानी इसमें पूछ रहा है, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में बात कर रहा हूँ, क्या आप अपनी गलती को स्वीकार करते हैं? बिल्कुल पूर्ण सहमत, आपको स्वीकार करना चाहिए। जो भी गलती हो जाती है तो उनको स्वीकार करना चाहिए और नेक्स्ट अगली टाइम वैसी गलती नहीं करनी चाहिए। कोशिश करें कि वैसी गलती फिर दोबारा वो ना हो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह नंबर, क्या आपको ज़्यादातर लोगों को पसंद करना आसान है? क्या आपको ज़्यादातर लोगों को पसंद करना आसान है? तो ये जो है इसका आंसर जो है असहमत है, क्योंकि ज़्यादातर लोग हमें क्यों पसंद करेंगे, जिनके बारे में हमें जानकारी ही नहीं है या जो हमें नहीं जानते हैं वो क्यों हमें पसंद करेंगे। तो और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्या आप बिना मजबूर हुए एक उबाऊ काम पूरा कर सकते हैं? भाई जो ड्यूटी है वो मजबूरी में और उबाऊ करके नहीं होता है, पूरे होशो हवास में जोश उमंग के साथ करना होता है, तो पूर्ण सहमत आपको करना होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कि क्या आप अपनी कमजोरी जानते हैं और उन्हें सुधारना जानते हैं? पूर्ण सहमत, बिल्कुल। अपने बारे में तो आप हर किसी को नॉलेज होता है कि क्या उसका जवाब होगा और किस तरीके से हमारी क्या कमियां हैं। क्या आप चिढ़ते हैं? पूर्ण असहमत। क्यों चिढ़ना है भाई, हंसी खुशी के साथ रहना है, अपने सहयोगी के साथ काम करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या आप कोशिश करते हैं कि खुद के लिए खेद महसूस न करें? पूर्ण सहमत। क्या आप कोशिश करते हैं कि खुद के लिए खेद महसूस न करें? तो इसका आंसर पूर्ण सहमत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारह नंबर, क्या आप विनम्र हैं? तो अठारह नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या आप विनम्र हैं, इसमें चार ऑप्शन पांच ऑप्शन दिए हैं, सहमत, असहमत, पूर्ण सहमत, पूर्ण असहमत, सामान्य। तो क्या आप विनम्र हैं? सहमत, पूर्ण सहमत इसका आंसर होगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या आप अपने व्यक्तित्व तौर पे, क्वेश्चन को अच्छे से आप पढ़िए, ठीक है। क्या आप अपने व्यक्तित्व तौर पर काम आदतों को के मामलों में साफ हैं? पूर्ण सहमत, बिल्कुल साफ हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, क्या आप नए और अप्रत्याशित स्थितियों के लिए आसानी से अनुकूल हो सकते हैं? बिल्कुल पूर्ण सहमत, इसका भी आंसर होगा। ज़्यादातर क्वेश्चन को आप पूर्ण सहमत और पूर्ण असहमत अच्छे से समझ करके लगाइएगा, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। आप अच्छे से स्क्रीन पे देख लीजिए, ये पीडीएफ का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बार-बार रिपीट होते हैं, हूबहू सेम टू सेम क्वेश्चन आ जाते हैं आपके एग्जाम में। तो जो लोग भी Maruti Suzuki CT Exam 2024 में बैठने वाले हैं, जिनको एग्जाम देना है, वो अपने दोस्तों में शेयर करें और वो पूरा क्वेश्चन आंसर देखिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि क्वेश्चन का टाइप किस टाइप में होता है और क्या-क्या क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, psychology से रिलेटेड मनोवैज्ञानिक क्वेश्चन कैसे आते हैं, अच्छे से आप समझ सकते हैं। फिर नेक्स्ट देखिए आप, क्या आप एक अच्छे श्रोता हैं? बिल्कुल पूर्ण सहमत। क्या आप एक अच्छे श्रोता हैं? इसका आंसर होगा पूर्ण सहमत। नेक्स्ट है, क्या आप ऐसे दोस्त हैं जो आप दूसरों से उपेक्षा करते हैं? पूर्ण असहमत। किसी दूसरे से उपेक्षा करना ही नहीं चाहिए। 24 नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा पूर्ण असहमत। क्या आप ऐसे दोस्त हैं जो अपने आप दूसरों से अपेक्षा करते हैं? पूर्ण असहमत। फिर नेक्स्ट है, क्या आप अप्रिय हुए बिना भी असहमत हो सकते हैं? क्या आप अप्रिय हुए बिना भी असहमत हो सकते हैं? यानी प्रिय नहीं है फिर भी असहमत है, तो ये पूर्ण सहमत इसका आंसर होगा। क्वेश्चन अच्छे से पढ़िए, समझिए, उसके बाद आप आंसर कीजिए। मैं बार बार कह रहा हूँ कि आंसर चेंज भी हो सकते हैं, क्योंकि psychology के क्वेश्चन का आंसर हर किसी का अलग अलग भी हो सकता है। नेक्स्ट 26 नंबर है, क्या आप सामान्य तौर पर समय के पाबंद हैं? बिल्कुल पाबंद हैं। आप सामान्य तौर पर समय के पाबंद, यानी आपको टाइम के अकॉर्डिंग ही काम करना होता है, पूर्ण सहमत, ठीक है।
फिर नेक्स्ट है सत्ताईस नंबर, क्या आप आमतौर पर दूसरों से अच्छी तरह बोलते हैं? पूर्ण सहमत। आमतौर पर दूसरों से अच्छी तरह बोलते हैं, हाँ बिल्कुल सही से अच्छे से बोलना चाहिए, सब सबसे अच्छे से बात करना चाहिए, अच्छे से बोलना चाहिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या आप चोट या नाराज़गी महसूस किए बिना की जा रही आलोचना सह सकते हैं? आप चोट या नाराज़गी महसूस किए बिना की जाने वाली आलोचना सह सकते हैं? तो इसमें आप अपना आंसर देख लीजिए, मैं तो पूर्ण असहमत हूँ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपका रवैया दोस्ताना है, पूर्ण सहमत। नेक्स्ट है तीस नंबर, आप कोशिश करते हैं कि शिकायत ना करें, पूर्ण सहमत। आप कोशिश करते हैं कि शिकायत ना करें, इसमें देखिए ऑप्शन दिया है सहमत, असहमत, पूर्ण सहमत, पूर्ण असहमत और सामान्य। तो इसमें पूर्ण सहमत होगा, आप कोशिश करते हैं कि शिकायत न करें। फिर नेक्स्ट है थर्टी फर्स्ट जो है इकतीस नंबर क्वेश्चन आप देखिए, आप आशावादी हो सकते हैं जब दूसरे नहीं होते हैं, नहीं होते। आप आशावादी हो सकते हैं जब दूसरे नहीं होते, कोई दूसरा नहीं रहेगा तो आप आशावादी हो सकते हैं। तो इसमें पूर्ण असहमत। फिर नेक्स्ट है थर्टी टू कि आप में कर्तव्य और जिम्मेवारी की भावना है, पूर्ण सहमत। इसका जो आंसर होगा थर्टी टू का पूर्ण सहमत। आप में कर्तव्य और जिम्मेवारी की भावना रहती है तभी आप अच्छे से काम कर सकते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है। फिर नेक्स्ट है थर्टी थ्री कि आप अपने गुस्से को नियंत्रित करते हैं, पूर्ण सहमत। आप अपने गुस्से को नियंत्रित करते हैं, पूर्ण सहमत, यानी आपको गुस्से पे कंट्रोल होना ही चाहिए, करना ही चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट है थर्टी फोर, क्या आप अपने नियोक्ता या अपने प्रशिक्षक से अच्छी तरह से बोलते हैं? पूर्ण सहमत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप हर समय अच्छा महसूस करते हैं। आप अच्छे से देख लीजिए, थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि आप हर समय अच्छा महसूस करते हैं, तो इसका सही आंसर क्या देंगे आप लोग? आप हर समय अच्छा महसूस करते हैं, पूर्ण सहमत, अच्छा ही महसूस करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है छत्तीस नंबर थर्टी सिक्स, क्या आप स्वेच्छा से निर्देशों का पालन करते हैं, जब आवश्यक हो तभी सवाल पूछते हैं? पूर्ण सहमत। ज़्यादातर क्वेश्चन का आंसर पूर्ण सहमत ही होना चाहिए। आप अच्छे से देखेंगे तो आपके सामने स्क्रीन पे जो दिख रहा है ऑप्शन वाइज और जो आपके सामने क्वेश्चन के रूप में दिख रहा है, ज़्यादातर क्वेश्चन का आंसर जो है पूर्ण सहमत ही होगा। नेक्स्ट है थर्टी सेवन, क्या आप अपने वादे निभाते हैं? बिल्कुल निभाते हैं, पूर्ण सहमत। मैं फिक्र नहीं करता, पूर्ण असहमत। फिक्र करना चाहिए भाई, आपको जो काम दिया गया है उसका फिक्र होना चाहिए और काम के अकॉर्डिंग सब कुछ प्लानिंग के साथ करना चाहिए, तो मैं फिक्र नहीं करता। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, तो इसका जो सही आंसर होगा पूर्ण असहमत।
और उनतालीस नंबर क्वेश्चन है कि मुझे लोगों का साथ अच्छा लगता है, पूर्ण सहमत, मुझे लोगों के साथ ही अच्छा लगता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है फोर्टी, चालीस नंबर, मैं सपने देखने में वक्त बर्बाद नहीं करता हूँ, पूर्ण सहमत, सपने देखने में वर्ग वक्त बर्बाद नहीं ही करना चाहिए। मैं खूब हंसती हूँ, तो इसमें देखिए ये लेडीज के लिए है, मैं खूब हंसती हूँ, आपके साथ वर्कर कुछ भी लड़का या लड़की कोई भी हो सकता है। तो ये जो फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, मैं खूब हंसती हूँ, तो इसका आंसर आप किस तरीके से करेंगे, पूर्ण असहमत। फिर नेक्स्ट है फोर्टी टू, कुछ लोगों को लगता है कि मैं स्वार्थी और अहंकारी हूँ। कुछ लोगों को लगता है कि मैं स्वार्थी और अहंकारी हूँ, पूर्ण असहमत, इसका आंसर जो होगा पूर्ण असहमत। फिर नेक्स्ट है कि तिरालीस नंबर क्वेश्चन है कि मैं अक्सर स्वयं को तनावग्रस्त और सहज महसूस करता हूँ, ये भी इसका भी आंसर जो है सही आंसर पूर्ण असहमत होगा। ऑप्शन में देखिए आप, सहमत, असहमत, पूर्ण सहमत, पूर्ण असहमत और सामान्य। मैं अक्सर स्वयं को तनावग्रस्त और सहज महसूस करता हूँ, पूर्ण असहमत। फिर नेक्स्ट है कि मुझे क्रियाशील माहौल में रहना पसंद है। मुझे क्रियाशील माहौल में रहना पसंद है, पूर्ण सहमत, इसका आंसर होगा पूर्ण सहमत। मुझे क्रियाशील माहौल में रहना पसंद है, पूर्ण सहमत। चलिए दूसरे पार्ट की मैं अगले नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा दूसरा पार्ट। अभी इस वीडियो को एंड करते हैं। ऐसे ही क्वेश्चन आपको इससे मिलेंगे जो कि psychology से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। मैं एक बार फिर से आपसे रिपीट कर रहा हूँ कि जो लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करेंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करेंगे। Thank you.